बहुत आदमी जेल जाने वाले हैं जो बन रहे हैं होशियार, बहुत आदमी जेल जाएंगे। अभी विजिलेंस का लेटर मेरे पास है, मेरे कॉपी अभी आप लोगों को दिखा देते हैं कि वहाँ फाइल गायब हो गया। बोलिए, कोई फाइल नहीं, इस सरकार का पैसा है, कोई एक पैसा बर्बाद कर देगा, कोई एक पैसा सरकार का आंख में धूल झोंक लेगा। डिले हो रहा है, देर हो रहा है, लेकिन पकड़ाएंगे सब।
कार्यकाल में एक मामला बड़ा चर्चा में आया था कि डस्टबिन मतलब बाल्टी सूखा कचरा के लिए और गीला कचरा के लिए जो आया था, उसको जो है आपने इस्तेमाल में जो है नहीं लाया, तो उसको लेकर के क्या मामला है, क्यों आप उसको इस्तेमाल में नहीं आया? आज भी जानकारी है कि स्टोर में ही पड़ा हुआ।
हाँ, अच्छा प्रश्न आप किए। उसमें चूँकि वो आया पंद्रह हज़ार और हम एक आध महीना के बाद उसको देख पाए। जब हम जा रहे थे ट्रेंचिंग ग्राउंड में, चूँकि आया तो नगर आयुक्त को चिट्ठी दिया। नगर आयुक्त तो उस समय जो भी था उसने एक चिट्ठी निकाल दिया आ, सिटी मैनेजर के नाम से, और एक दो आदमी को और दे दिया एक चिट्ठी कि भाई ये आप ले लीजिए, रिसीव कर लीजिए। तो वो रिसीव करके वही रतनपुर में रखवा दिया। उसके बाद एक महीना के बाद जब हम गए ऐसे नॉर्मल रूटीन में वो घूमने वहाँ, तो देखा है कि बाल्टी कैसा है। तब हमको पता लगा कि बाल्टी आया है। तो बाल्टी आया है तो बाल्टी का उसके बाद हमको कहानी पता लग गया। तो हमने उस बाल्टी को उठा के लॉक एंड की में बंद करवा दिया, उस समय जो नगर आयुक्त थे दोनों मिलके। और उसके बाद हमने नगर निगम को नगर विकास को चिट्ठी लिखा कि ऐसे ऐसे बाल्टी आया हुआ है। वो बाल्टी क्यों आया नहीं आया वो तो मुझे जानकारी नहीं थी। हमने पूछा कि बाल्टी आया है और इसका रेट है आठ सौ प्लस, जो हमको ज़्यादा बुझा रहा है, आप हमें बताएं कि इस बाल्टी को हम क्या करें। चिट्ठी है हमारे पास, नगर निगम ने आज तक कोई जवाब नहीं दिया। चूँकि उस पर जो पचास साठ रुपया का बाल्टी और सवा आठ सौ में खरीदा गया, और जब देखा गया कि खरीदने का तरीका भी जो था उसमें भी अनियमितता हुआ है, तो हमने उसको नहीं कुछ किया। आप जानते हैं कि एविडेंस को मिटाना भी जुर्म है, तो तो हम एविडेंस क्यों मिटावे। और रखा हुआ है बाल्टी, नगर विकास को लिखे हुए हैं।
और नगर विकास को हम अपना भी चिट्ठी दिए थे, नगर आयुक्त से तो लिखवे करते हैं, तो अभी तक वो रखा हुआ है, जो क्या करना है नहीं करना है। अब उसका कहानी है, उसमें अनियमितता हुआ है कि जैसे ही सरकार का एक संकल्प आया कि आप छोटा छोटा बकेट खरीद के बाल्टी और हर घर में दो दो बाल्टी दीजिए और वहाँ जो जाएगा कचरा कलेक्शन करने के लिए सुबह में डोर टू डोर, और उससे वो, वो बाल्टी से लेगा और अपने अपने इसमें रख लेगा। तो उसी के तहत आया था, तो नगर निगम ने टेंडर कर दिया। अच्छी बात है, टेंडर हो गया। टेंडर हो गया, उसके बाद टेंडर के फाइनल ओपनिंग होना था, स्टैंडिंग कमेटी को बुला लिया गया फाइनल ओपनिंग के लिए, और उसके बाद उसको फाइनल ओपनिंग नहीं हुआ। बिना कारण बताए, बिना स्टैंडिंग का परमिशन लिए हुए, स्टैंडिंग से पास होता है ना कि इसको कैंसिल कीजिए, इसलिए कैंसिल कीजिए, उन्होंने कैंसिल कर दिया। और लिखा उसी दिन कि चूँकि बुडको ने एक चिट्ठी दिया था और उस चिट्ठी के आधार पर बुडको भी दे सकती है। चिट्ठी है कि आप अपने स्तर से खरीदिए कोई भी चीज़, और जो बुडको डील करती है अगर उससे भी लेना हो तो उससे भी आप ले सकते हैं, अल्टरनेटिव। तो आप जब आज टेंडर कर दिए, आज टेंडर खुलना है और जब खुल जाएगा तो आज से कल तक आप ऑर्डर दे सकते हैं सप्लायर को, जो कॉन्ट्रैक्टर है। आपने बिना कारण बताए हुए टेंडर कैंसिल कर दिया, किस आधार पर? और उसके बाद वो टेंडर वो गायब है, टेंडर नहीं है ऑफिस में, टेंडर भी गायब है, वो क्यों? तो और उसको दे दिए इसलिए कि जो सप्लायर है उससे जानकारी आपको मिल गई कि वहाँ इसी बाल्टी का 800 देगा, 800 देगा आपको, तो आपको तो कमीशन ज़्यादा बनेगा। और जो यहाँ टेंडरर था वही टेंडरर को बुडको ने दे दिया 800 प्लस में, और बीच में सबसे लेन देन हुआ। तो यह कहना कि बुडको दिया है, आपने बुडको को क्यों दिया? और आपको यह समझ में नहीं आया कि 800 की बाल्टी है, 800 की बाल्टी कैसे है? ये कहाँ अन्याय की बात है। और वही बाल्टी हम तिरानवे रुपया में दो बाल्टी हम खरीद रहे हैं, और हमने बांटा सबसे नगर निगम में पचास साठ हजार बाल्टी।
इसका मतलब ये हुआ कि बाल्टी मामले में आप तत्कालीन मेयर संजय कुमार सिंह को दोषी मानते हैं।
उनका लिखित है डिसीजन, और उसी रोज उस रोज कैंसिल होता है बिना कारण बताए हुए, और उसी रोज लिखा जाता है कि बुडको को दिया जाए, और उसी दिन ये भी लिखा जाता है कि उसको पेमेंट कर दिया जाए। और सत्ताईस फरवरी को पेमेंट का चेक भी बुडको को दे दिया जाता है। ये सब मिली भगत था कि कुछ कानून है, उसको कानून को कैसे उसको धोखा दे के आंख में धूल झोंक करके ये सब काम किया जाए, तो ये काम हुआ है और सामने में है। और तो हम तो उस पर कुछ किया नहीं। फिर हमारा हमारा ऑडिट, हम एक हमारा लेखा जोखा एक ये भी था, यूनिट है हमारा लेखा जोखा, जिसमें आलोक अग्रवाल, आपका प्रिंसिपल शालिग्राम जी, आपका अध्यक्ष हमारी थी वार्ड नंबर आठ के पार्षद, आठ दस आदमी का एक कमेटी था, लेखा जोखा कमेटी। वो पूरा आकलन करके पूरा लिस्ट दिया कि किस फाइल में क्या अनियमितता हुआ, सब कुछ। उसके बाद हमको चिट्ठी दिया कि आप इस पर कार्रवाई कीजिए। हमने स्टैंडिंग में डिसीजन लिया, हम अकेले तो कोई चिट्ठी नहीं लिख सकते। स्टैंडिंग में डिसीजन लिया, बोर्ड में डिसीजन लिया, और बोर्ड में सारे आदमी थे जो करप्शन किए हैं या नहीं किए हैं, सारे आदमी थे कि हाँ। उसके बाद नगर आयुक्त को उस चिट्ठी को भेजना था नगर विकास, नगर आयुक्त भी देर किया तो डिप्टी मेयर उस चिट्ठी को नगर विकास को भेजा। रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, करप्शन हो गया। अभी आपने प्रश्न उठाया था ना कि आपने क्वेश्चन आप क्यों नहीं देखे, तो हम जहाँ जाएंगे नज़र पड़ेगा वहीं देखेंगे, और हमारा वो काम तो नहीं है। किसने क्लियरेंस दिया, किसने वो रिसीव किया माल, उसमें नगर निगम क्या जानता है।
सर, जो पूर्व मेयर हैं उनका ये है कहना कि मेयर यूपी सिंह को काम कम और ढिढोरा ज़्यादा वाली प्रवृत्ति पहले से रही है और इसी कारण जब वो मेयर बने तो सबसे पहले उन्होंने नगर निगम का प्रवक्ता नियुक्त कर दिया और जब उन्होंने इस मामले को उठाया कि यह नियमानुकूल नहीं है तो उन्होंने सेम डे उसी दिन उन्होंने जो है उसको पत्र को विलुप्त कर दिया और प्रवक्ता को जो है हटा दिया और व्यक्तिगत रूप से उनसे अपना वो काम लेते रहे।
मेरा ढिढोरा पर आ, पीटने के आदत तो नहीं है, और उसका बेगूसराय की जनता इस बात को जानती है। जब मैं मेयर नहीं बना था तो हम नगर निगम में देखा भी नहीं था किधर है नगर निगम, और बेगूसराय हम कभी जाता भी नहीं था दो साल चार साल में, तो ढिढोरा कहाँ पीटेंगे। मेरा घर और मेरा कर्म क्षेत्र रिफाइनरी, तो ढिढोरा कहाँ पीटेंगे। हाँ, हमने रखा था प्रवक्ता, इसलिए प्रवक्ता कह लीजिए या आ, आप पी सलाहकार कह लीजिए, कुछ नहीं, हाँ तो मीडिया प्रभारी कह लीजिए, हमने डिसीजन लिया था।
अब हुई तो एक एक डिसीजन लिया, इस बार आएंगे ना तो हम कम से कम 20-25 आदमी को रखेंगे। यह पावर है हमको। आप ये बताइए कि हमने डिसीजन लिया कि प्रभाकर हमारा प्रवक्ता होगा या सजेशन करने वाला होगा, क्या होगा, क्या उसके अगेंस्ट में नगर निगम को इतना पैसा देना है, यह था उसमें एक पैसा नहीं। अब आप ये बताइए कर्ण जी कि आप फ्री में नगर निगम में आइए और हमारा हाथ बचाइए, हमको सहयोग कीजिए, तो क्या दिक्कत है? क्या हिंदुस्तान में ऐसा रूल है कि हम जब फ्री में आपको काम करने आ रहे हैं और हमारा कोई दोष नहीं है, अदरवाइज इंटरेस्ट नहीं है, तो हम क्यों नहीं लेंगे? नगर निगम में हम लेंगे। और इस बार आएंगे तो एक नहीं, पच्चीस पच्चीस पचास अच्छे अच्छे आदमी को हर टीम बना के हम अपने सजेशन में रखेंगे, अपने प्रवक्ता में रखेंगे रखेंगे। यह हमारा पावर है और हमने बोर्ड से डिसीजन भी लिया, लेकिन उसमें एक पैसा उस पर खर्चा नहीं। तो फिर क्यों बिना पैसा कोई हमको मदद कर रहा है, कोई आपका काम कर रहा है, तो नहीं लेना, ये कहाँ से बुद्धिमानी है? वो इसलिए हटाए, उस पर बोले जो उनको अधिकार से बाहर की बात थी, वो इसलिए बोले कि वो हर चीज़ वो जान रहा था। इतना ही नहीं, एक केस और है, एक केस और है कि हम जैसे ही आए तो हमको कितना ज्ञान होगा नगर निगम का, हमको तो कोई ज्ञान नहीं था। हमको पता लगा एक रिटायर बड़ा बाबू भागलपुर नगर निगम के रिटायर हुए हैं, हम उनको बुलवाए और जो मेरे अधिकार क्षेत्र में था हम उनको बुलवाए और उनको दस हज़ार या बारह हज़ार पर हमने बोर्ड में डिसीजन लिया और उनको रखा। उसके बाद चूँकि वो खुद बड़ा बाबू थे और ईमानदार आदमी थे, तो हमेशा वो देख रहे थे कि ऑफिस में कौन आदमी क्या कर रहा है। तो एक कंस्पिरेसी के तहत, एक कंस्पिरेसी के तहत वो कहे कि बड़ा बाबू को काहे रख लिए, उनको बेइज्जत किया। वो बेचारे कहे कि नहीं हम चले जाते हैं। वो एक्सपीरियंस आदमी हमको सपोर्ट के लिए कि यहाँ तो, यहाँ तो आज फाइल नहीं मिल रहा है, एक, एक किताब नहीं मिल रहा है। अभी विजिलेंस का लेटर मेरे पास है, मेरे कॉपी अभी आप लोगों को दिखा देते हैं कि वहाँ फाइल गायब हो गया। बोलिए, कोई फाइल नहीं। बहुत आदमी जेल जाने वाले हैं जो बन रहे हैं होशियार, बहुत आदमी जेल जाएंगे। इस सरकार का पैसा है, कोई एक पैसा बर्बाद कर देगा, कोई एक पैसा सरकार का आंख में धूल झोंक लेगा। डिले हो रहा है, देर हो रहा है, लेकिन पकड़ाएंगे सब। तो बड़ा बाबू कहे कि सर हमको छोड़ दीजिए, प्रभाकर तो रहा, कहा ठीक है, आप तुमको लगता है कि क्यों, तो उसमें क्या पैसा लग रहा था? उसमें तो पैसा नहीं लग रहा था। तो चाहे वो बोर्ड में नाम या नहीं रहे, उससे क्या फर्क पड़ा? वो अपना बाबा ही देख समझ रहे हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।